नमस्कार दोस्तों, मैं Sumit sangwan स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, जो आज हम डिस्कस करेंगे NDC यानी कि number of distinct category क्या होता है। दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है जिसको हम मेजरमेंट सिस्टम में यूज़ करते हैं। ठीक है दोस्तों, आपसे उम्मीद करता हूं कि वीडियो को एंड तक देखना और अगर वीडियो आपको समझ में आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर कोई डाउट्स लगे तो आप कमेंट सेक्शन में लिखना, कमेंट आपका वीडियो हमारा। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि NDC होता क्या है। NDC सबको पता है, NDC फुल फॉर्म होती है number of distinct category. ठीक है, और डिस्टिंक्ट का मतलब होता है दोस्तों डिफ्रेंशिएट करना, यानी कि डिवाइड करना, कैटेगराइज करना। NDC की डेफिनेशन होती है, NDC tells us that how many categorize your measurement system can differentiate of your process variation. यानी कि दोस्तों NDC हमें ये बताता है कि आपका जो मेजरमेंट सिस्टम है वो आपके प्रोसेस के वेरिएशन को कितनी कैटेगरी में डिफ्रेंशिएट कर सकता है या कितनी कैटेगरी में डिवाइड कर सकता है। तो दोस्तों अब हम इसको एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। मान लीजिए ये कोई कंपोनेंट है जिसकी लेंथ है 50 एम एम और टॉलरेंस है प्लस माइनस पॉइंट वन। ठीक है, तो इसकी लोअर साइड क्या हो गई 49.900 और हायर साइड क्या हो गई इसकी 50.100 और इसकी एक्चुअल डायमेंशन आ रही है 50.05। दोस्तों अब अगर आप इसको एक एम एम वाले इंस्ट्रूमेंट से मेजरमेंट करते हो, एक यानी कि आप मान लीजिए इंच टेप से मेजरमेंट कर सकते हो जो टेलर यूज़ करता है, उसका लीस्ट काउंट होता है एक एम एम, तो आपको number of distinct category बनेगी एक, क्योंकि आपका जो इंस्ट्रूमेंट सिस्टम है वो 50.05 तो बताएगा नहीं, ठीक है, वो आपको बताएगा 50 या फिर 49 या 51 एम एम। ठीक है, और आपकी जो एक्चुअल डायमेंशन है वो है 50.05 और अगर आपका इंस्ट्रूमेंट बता रहा है 50 एम एम, ठीक है, यानी कि आपका इंस्ट्रूमेंट जो है वो प्रोसेस के वेरिएशन को कैप्चर नहीं कर पा रहा है। ठीक है दोस्तों, तो इस केस में आपकी जो NDC की वैल्यू बनेगी वो बनेगी एक। अगर मैं यहाँ पे इसकी टॉलरेंस को चेंज करता हूँ, पॉइंट वन की जगह मैं करता हूँ एक एम एम, ठीक है, इस केस में आपकी जो NDC की वैल्यू आएगी वो आएगी तीन, यानी कि 49 और 50 और 51। आपका इंस्ट्रूमेंट 49 भी मेजरमेंट कर सकता है, 50 को भी मेजरमेंट कर सकता है और 51 एम एम को भी मेजरमेंट कर सकता है। इस केस में आपकी NDC की वैल्यू आएगी तीन। दोस्तों अगर सेम डायमेंशन को मैं वर्नियर से मेजरमेंट करता हूं तो यहाँ पर मेरी बहुत सारी डिस्टिंक्ट कैटेगरी बन-, बनेंगी, क्योंकि वर्नियर जो का लीस्ट काउंट होता है वो होता है 10 माइक्रोन, यानी कि 0.01 एम एम ये लिखा हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो मैं यहाँ पे 50.02 भी मेजरमेंट कर सकता हूँ और 50.01 भी मेजरमेंट कर सकता हूँ, 49.98 को भी मैं मेजरमेंट कर सकता हूँ। तो इस केस में जो मेरी number of distinct category बनेगी वो बहुत सारी बनेंगी दोस्तों। ठीक है, चलिए दोस्तों अब हम समझते हैं कि NDC को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं।
दोस्तों, NDC को इम्प्रूव करने का तरीका है इंस्ट्रूमेंट सिलेक्शन। अगर आपका इंस्ट्रूमेंट सिलेक्शन सही है तो आपका मेजरमेंट सिस्टम भी सही है। अगर आपका इंस्ट्रूमेंट सिलेक्शन गलत है, आपने गलत इंस्ट्रूमेंट को सिलेक्ट किया हुआ है, तो आपका मेजरमेंट सिस्टम भी गलत आएगा। दोस्तों, इंस्ट्रूमेंट सिलेक्शन के लिए एक थंब रूल होता है, ये वो होता है the thumb rule of instrument selection is the least count of the instrument is one by tenth of the total tolerance. ये कह रहा है दोस्तों कि आप जो इंस्ट्रूमेंट सिलेक्शन करते हो वो टोटल टॉलरेंस का वन बाई टेंथ होना चाहिए। फॉर एग्जांपल दोस्तों, आप फिफ्टी एम एम के लेंथ को मेजरमेंट कर रहे हो और उसकी टॉलरेंस है zero point zero one plus minus, तो यहाँ पे टोटल टॉलरेंस कितनी हो गई, प्लस में पॉइंट वन और माइनस में पॉइंट वन, तो कितनी हो गई जीरो पॉइंट टू। अब आप जीरो पॉइंट टू का वन टेंथ करते हो यानी कि टेन से डिवाइड करते हो तो आता है zero point zero two M M. यानी कि इसका मतलब ये है दोस्तों, जहाँ भी ड्राइंग में आपको plus minus zero point one M M की टॉलरेंस मिले वहाँ पे आपको जीरो पॉइंट जीरो टू यानी कि बीस माइक्रोन की लीस्ट काउंट वाला या उससे कम लीस्ट काउंट वाला इंस्ट्रूमेंट सेलेक्ट करना है मेजरमेंट करने के लिए। ठीक है दोस्तों, अब मैं यहाँ पे टॉलरेंस चेंज कर देता हूँ, मैं करता हूँ प्लस माइनस जीरो पॉइंट जीरो बीस यानी कि बीस माइक्रोन की टॉलरेंस मैं देता हूँ प्लस माइनस में। तो यहाँ पर मैं कौन सा इंस्ट्रूमेंट सिलेक्शन करूँगा, चार माइक्रोन वाला, यानी कि टोटल टॉलरेंस हो गई मेरी चालीस माइक्रोन प्लस में बीस और माइनस में बीस, और टोटल टॉलरेंस का हम करेंगे वन बाई टेंथ यानी कि टेन से डिवाइड कर देंगे तो हमारा आएगा जीरो पॉइंट जीरो जीरो चार, यानी कि चार माइक्रोन वाला लीस्ट काउंट या चार माइक्रोन से कम वाला लीस्ट काउंट को मैं इस्तेमाल करूंगा जब मेरी टॉलरेंस प्लस माइनस बीस माइक्रोन में होगी। तो यहाँ पर मैं वर्नियर का यूज़ नहीं कर सकता हूँ इस टॉलरेंस में, और इस टॉलरेंस में मैं वर्नियर का यूज़ कर सकता हूँ क्योंकि वर्नियर की जो लीस्ट काउंट होती है वो होती है दस माइक्रोन की। ठीक है दोस्तों, अब समझते हैं कि NDC को कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो दोस्तों, NDC को कैलकुलेट करने का एक फॉर्मूला होता है, वही ये होता है one point four one multiply part variation divide by gauge R and R. तो दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि पार्ट वेरिएशन को कैसे कैलकुलेट किया जाता है, पार्ट वेरिएशन कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या होता है, रिपीटेबिलिटी कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या होता है और रिप्रोड्यूसिबिलिटी कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम इन सब फॉर्मूलों को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि ऐसी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ठीक है, अब समझते हैं कि एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया MSA क्या होता है। तो दोस्तों, आप जब भी MSA करते हो वो दो प्रकार से करते हो, एक होता है Variable MSA, दूसरा होता है एट्रीब्यूट MSA। एट्रीब्यूट MSA में दोस्तों आप पता करते हो okay N G, yes no, good bad, जैसे आपके पास गो नो गो का गेज होता है उसी तरीके से, है ना। तो एट्रीब्यूट MSA में जो NDC की वैल्यू होती है वो होती है दो, क्योंकि आपके पास दो ही रिजल्ट निकल के आते हैं, या तो ओके या एनजी। उस केस में आपको NDC की वैल्यू होती है दो। जनरली हम क्या करते हैं, एट्रीब्यूट MSA में हम NDC को कैलकुलेट नहीं करते हैं, हम इफेक्टिवनेस, मिस रेट और फॉल्स अलार्म को कैलकुलेट करते हैं। दोस्तों एट्रीब्यूट MSA और Variable MSA को मैं बता दूं, हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इनको करने का क्या प्रोसेस होता है, क्या प्रोसीजर होता है, step to step one by one हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जाके चेक कर सकते हो, ठीक है। दूसरा आता है Variable MSA। Variable MSA में दोस्तों हमें न्यूमेरिकल डेटा पता लगता है, यानी कि न्यूमेरिकल वैल्यू रीडिंग पता लगती है मैथमेटिकली, जैसे कि 10, 15.2 या 20.6 वगैरह वगैरह और भी कुछ पता लगती है, कोई भी पता लग सकती है, हमें न्यूमेरिकल वैल्यू पता लगती है, ठीक है। और इस केस में हम Variable MSA में हम NDC को कैलकुलेट करते हैं, जो कि रिक्वायरमेंट होती है NDC की, या तो 5 या 5 से ज़्यादा होनी चाहिए दोस्तों NDC की वैल्यू Variable MSA में, ठीक है दोस्तों। तो I hope कि आपको ये वीडियो दोस्तों पसंद आया होगा। मैं फिर से आपसे एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों अगर कुछ डाउट्स हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, कमेंट आपका, वीडियो हमारा। दोस्तों जय हिंद, जय भारत।